जिस तरह से आजकल की जो दुनिया है, जिस तरह से वैज्ञानिक विकास हुआ है, तो इस समय हर वक्त परमाणु युद्ध का खतरा मंडरा रहा है। तो अगर किसी तरह का परमाणु युद्ध हो जाता है और पृथ्वी बिल्कुल नष्ट हो जाती है, या जिसे शास्त्र में प्रलय कहा गया है, तो जो साधु पुरुष साधना कर रहे हैं और जो नहीं भी साधना कर रहे हैं, तो इस पृथ्वी के नष्ट होने के बाद फिर उनकी गति क्या होती होगी? क्या वो मतलब फिर कैसे साधना कर पाएंगे? जो अधूरी साधना वो, क्योंकि उनकी गलती से तो नष्ट हुआ नहीं।
काफी प्रेम है तुम्हें साधुओं से। बताओ कितने साधुओं के सत्कार में गए हो और कितने साधुओं की शरण में गए हो? तुम्हारा जो पूरा प्रश्न है उससे तो लग रहा है कि साधुओं के प्रति चिंता छलक रही है बिल्कुल, कि अगर परमाणु युद्ध हो गया तो बेचारे साधु भी मारे जाएंगे, उनका तो कोई अपराध ही नहीं। साधुओं से इतना प्रेम है तो पहले ये तो बताओ कि कितने साधुओं को जानते हो, कितने साधुओं का दर्शन करते हो, कितनों को भोग लगाते हो, बताओ। कितने साधुओं के साथ उठना बैठना है तुम्हारा? साधु माने क्या? तुम्हें क्या पता कि साधु कोई है भी? क्यों व्यर्थ का प्रश्न कर रहे हो? और तुम्हें क्या लग रहा है कि प्रलय तब आएगी जब परमाणु युद्ध होगा? ये जो इस तरह के प्रश्न है ना, यही प्रलय है। परमाणु युद्ध नहीं हुआ तो दुनिया की जो आबादी 800 करोड़ आज है, ग्यारह बारह सौ करोड़ हो जाएगी, उसका नाम प्रलय नहीं है क्या? बोलो, प्रलय सिर्फ तब है क्या जब एटम बम गिर जाए? आज जो हो रहा है इसका नाम प्रलय नहीं है। एक झटके में ही विनाश हो जाए तभी प्रलय कहलाती है क्या? ये जो धीरे धीरे करके पृथ्वी की गर्दन काटी जा रही है, ये प्रलय नहीं है? लाखों प्रजातियां विलुप्त हो गईं, सैकड़ों रोज विलुप्त हो रही है, ये प्रलय नहीं है? या प्रलय सिर्फ तब होगी जब परमाणु युद्ध होगा? बोलो। और जो वृत्ति परमाणु युद्ध करवाती है, वही वृत्ति प्रजातियों का समूल संहार करवा रही है। क्रोध और भोग ये करवाएंगे परमाणु युद्ध, है ना? क्रोध और भोग, इनसे होगा परमाणु युद्ध। और क्रोध और भोग और वासना, इन्हीं के कारण तो पृथ्वी जंगलों से, जीवों से, प्रजातियों से खाली हुई जा रही है। ये भी तो प्रलय ही है, और ये और ज्यादा भयानक प्रलय है क्योंकि इसका तुम्हें पता ही नहीं चल रहा।
साधु का कुछ नहीं बिगड़ेगा। साधु अगर असली है तो संसार के पार जा चुका है। करुणावश वो संसार की भलाई चाहता है, पर संसार से उसका स्वार्थ का कोई नाता बचा ही नहीं है। साधु का कुछ नहीं बिगड़ेगा। वो अब आत्मस्थ है, आत्मा किसी परमाणु युद्ध में नहीं जल मरेगी। पूरा ब्रह्मांड भी नष्ट हो जाए, सत्य तो रहेगा ना। साधु अब सत्य में प्रतिष्ठित हो गया है, उसका कुछ नहीं बिगड़ जाना है। बिगड़ेगा तुम्हारा जो सोच रहा है कि प्रलय दूर की बात है। प्रलय तब होगी जब मिसाइलें और बॉम्ब गिरेंगे। प्रलय हमारे घर की बात है। ये जो रोज हमारे घरों में और हमारे मन में होता है, वही तो राष्ट्रों के बीच होता है। अगर हमें अपने घर की और अपने मन की प्रलय का नहीं पता, तो हम राष्ट्रों के बीच की प्रलय क्या रोकेंगे? ये जो तुम अपने घर में अपनी मेज पर मुर्गा काट रहे हो और बकरा खा रहे हो, ये ठीक वही चीज हो रही है जो जंगलों में हो रही है। हर साल कई मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र, वर्ग क्षेत्र जंगलों से खाली हो जा रहा है। जहां जंगल नहीं भी काटे जा रहे, वहां उनकी गुणवत्ता खराब हो रही है। पर जिसको कोई करुणा नहीं उठ रही, जब उसके घर में पशु कट रहे हैं, उसे कोई करुणा क्यों उठेगी जब जंगल में पशुओं की प्रजातियां विलुप्त हो रही हैं? प्रलय घर में है, प्रलय आदमी के मन में है। हमारे मन हिंसक हैं, इसीलिए ये विश्व विनाश की ओर बढ़ रहा है। मन को तो अपने ठीक करो। मन ठीक तब होगा जब तुम साधु की बात करना छोड़ोगे और साधु की संगत में रहना शुरू कर दोगे। अभी तो तुम न जाने किस काल्पनिक साधु की बात कर रहे हो, तुम्हें लग रहा है हिमालय के ऊपर कहीं कोई साधु बैठा है, जब बम फटेगा तो वो बेचारा जान बचा के भागेगा, हाय राम हाय राम करता, अरे अरे बड़ा बुरा होगा उसके साथ। तुम तो दूरस्थ किसी काल्पनिक साधु की ही बात कर पा रहे हो। साधु कौन है? साधु को पहचानो और उसकी संगत करो, फिर मन से हिंसा मिटेगी, भ्रम मिटेगा, फिर प्रलय भी नहीं आएगी।